दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस powerful Motivation यूट्यूब चैनल पे। औरत के ये तीन रहस्य जान लोगे तो कभी भी धोखा नहीं खाओगे। दोस्तों, भारत के इतिहास में आचार्य Chanakya का महत्वपूर्ण स्थान है। chanakya niti बुद्धिमत्ता का लोहा आज भी विश्व भर में माना जाता है। आचार्य Chanakya ने chanakya neeti को आज से तेईस सौ साल पहले लिखा था, पर आज भी इनमें बताई गई ज्यादातर बातें उतनी ही सही बैठती हैं जितनी की तेईस सौ साल पहले थी। Chanakya एक बहुत ही महान और समझदार व्यक्ति थे जिन्होंने हर चीज का एक अनोखा ही तरीका निकाला है। Chanakya द्वारा लिखित पुस्तक chanakya neeti हमें जीवन जीने का सही रास्ता बताती है। Chanakya ने स्त्री और पुरुषों के संबंधों को लेकर भी कई नियम दुनिया को बताए हैं। उन्होंने खासकर पुरुषों को ऐसी स्त्रियों से सावधान रहने की सलाह दी है जो उन्हें धोखा दे सकती हैं। कुछ बातें ऐसी हैं जो अधिकतर स्त्रियों के स्वभाव में शामिल होते हैं। ये बातें कौन सी हैं, इस संबंध में आचार्य Chanakya ने अपने ग्रंथ chanakya niti में बताया है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं स्त्री के वो कौन से तीन रहस्य हैं जिनको अगर आप जान लोगे तो कभी भी धोखा नहीं खाओगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। Chanakya ने अपने पहले रहस्य में बताया है कि लड़की की सुंदरता देखकर उससे शादी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि सिर्फ खूबसूरती देखकर किसी भी लड़की के स्वभाव और भीतरी गुणों को परखना मुश्किल है। अगर आप सिर्फ औरत की खूबसूरती देखकर उस पर मोहित होते हैं तो आप हमेशा धोखा खाएंगे। औरत के स्वभाव और अच्छे लक्षणों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है। इसके बाद भी किसी लड़की से नजदीकी बनानी चाहिए। Chanakya के मुताबिक जिस लड़की का स्वभाव अच्छा होगा वह घर को अच्छे से संभाल सकती है, और अगर लड़की के संस्कार और स्वभाव बुरे हैं तो वह किसी भी घर को बर्बाद कर सकती है। अधिकांश स्त्रियां बात-बात पर झूठ बोलती हैं। झूठ बोलने के स्वभाव के कारण घर में क्लेश होता है और इससे खुद भी मुसीबत में फंस जाती हैं। इसलिए ऐसी स्त्रियों से दूरी बनाकर रखें और धोखा खाने से बचें। दोस्तों, किसी औरत को समझना बहुत मुश्किल काम है, लेकिन यह बात तो सब जानते हैं कि बुरे संस्कार वाली लड़की परिवार के लिए बहुत बड़ा खतरा बन सकती है। ऐसी स्त्री खुद पति पत्नी के रिश्तों को भी नहीं बचा सकती है। अगर महिला में संस्कार है तो वो परिवार के साथ सारे रिश्तों को बड़ी समझदारी से निभा लेती है और उन्हें रिश्तों के दायित्व की भी भली भांति समझ होती है। ऐसे में वह केवल अपने दम पर ही पूरे परिवार का सहारा बन जाती है। Chanakya ने यह भी कहा है कि अगर स्त्री घर में बुरे संस्कार वाली आ जाती है तो वो परिवार के साथ पति के रिश्तों को भी हानि पहुंचा सकती है।
काफी स्त्रियों का स्वभाव ऐसा होता है कि वे अचानक ही कुछ भी काम कर बैठती हैं, बिना सोच विचार के ही कुछ कार्य कर देना स्त्रियों के लिए आम बात है। कुछ महिलाएं अति आत्मविश्वास के चलते मूर्खतापूर्ण कार्य कर देती हैं। ऐसे में उन्हें कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। Chanakya ने यह भी बताया है कि कुछ महिलाओं को धन और आभूषणों का बहुत शौक होता है। धन की लोभी होती हैं, उन्हें धन और स्वर्ण के प्रति खास लगाव रहता है। यह लगाव कई बार लालच बन जाता है और इससे अनेक दोष उत्पन्न होती हैं। धन लालच में कुछ स्त्रियां सही गलत का भेद भाव भूल जाती हैं। इस तरह की महिलाओं को पैसे वाले लड़के ही पसंद आते हैं। अगर परिवार के जबरदस्ती के कारण उनका विवाह किसी और व्यक्ति से हो जाता है तो उनका मन अपने प्रेमी में ही लगा रहता है, जिसके कारण पति पत्नी के रिश्तों में दरार आने लगती है। इसीलिए ऐसी औरतों से सावधान रहना चाहिए। तो दोस्तों, यही थे महिलाओं के वो तीन रहस्य जिनको अगर आप जान लोगे तो कभी भी धोखा नहीं खाओगे। दोस्तों, आपने अपना हमें बहुमूल्य समय दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, मैं आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।